खबर अब दौसा के Lalsot से है, जहां तहसील कार्यालय में कनिष्ठ लेखाकार दिनेश कुमार शर्मा को acb ने ग्यारह हजार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों ट्रैप किया। acb की एएसपी चंचल मिश्रा और उनकी टीम ने इस कार्रवाई को अंजाम दिया। आरोपी कनिष्ठ लेखाकार ने कृषि भूमि के संबंध में वेतन पंजीयन पर आपत्ति पत्र को वापस लेने के एवज में रिश्वत की मांग की, जिसकी शिकायत की सत्यापन करवाने के बाद acb ने आरोपी को धर दबोचा। फिलहाल आरोपी से जो पूछताछ है वो जारी है और लगातार जो ताबड़तोड़ कार्रवाइयों का दौर जारी है। acb के द्वारा प्रदेश भर में ट्रैप पर ट्रैप की कार्रवाई यहां आए दिन देखने को मिलती है। एक और ऐसी कार्रवाई दौसा के Lalsot में acb की बड़ी कार्रवाई ये रही। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कनिष्ठ लेखाकार को रिश्वत लेते हुए ट्रैप किया acb की टीम ने। खबर अब अजमेर के पीसांगन से है, जहां करनौस गांव में जमीनी विवाद के चलते बुलेरो की टक्कर मारकर 60 वर्षीय बुजुर्ग की हत्या का मामला सामने आया। थानाधिकारी नरेंद्र सिंह राठौर ने इस पर बताया कि करनौस निवासी पुखराज माली और कालूराम माली के परिवार के बीच लंबे समय से जमीन को लेकर विवाद चल रहा था। police ने दोनों पक्षों को पाबंद भी किया और दोनों पक्षों की समझाइश के लिए थाने में भी उन्हें बुलाया, लेकिन पक्ष जो थे वो बगैर किसी नतीजे के करनौस लौट गए। यहां पर एक पक्ष ने दूसरे पक्ष के व्यक्ति पर बुलेरो चढ़ा दी, जिससे उसकी मौत हो गई। इस मामले की गंभीरता को देखते हुए एडिशनल एसपी ग्रामीण किशन सिंह और उपखंड अधिकारी समदर सिंह भाटी मैं police जाब्ते पहुंचे और मृतक के परिजनों ने आरोपियों के घर में इस दौरान तोड़फोड़ कर दी। फिलहाल police पूरे मामले की गहनता से तफ्तीश में जुट गई है।